आपके स्वागत है आज हम चर्चा करेंगे कि जो कोरोना वाइरस इसकी जो विमारी महामारी फैल रही दुनिया में वैक्सीन्स और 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 शुधियों की क्या हाल है सत्यीत पहली बात तो ये है कि जब तक वैक्सीन हमारे हाथ पे नहीं होगा तब तक ये महामारी चलता रहेगा यही अभी लग रहा है तो वैक्सीन इसलिए सबके लिए बहुत जरूरी है तो अभी 10 वैक्सीन दबली एचो को बताविक अभी ट्राइल्स पे है कुछ फेज वन फेज ट्राइल्स पे एक वैक्सीन कह रहे हैं कि वो फेज थी ट्राइल्स पे है तो ये वैक्सीन की इस वक्त की जो स्थिती है उस कि तकरीबन इस साल के अंध तक मतलब दिसंबर तक दुनिया में वैग्यानिकों के हाथ ना सिर्फ टीकों की संभावनाएं होंगी बलकि टीके मौझूद होंगे और टीकों की संभावना और टीका में काफी फर्क है जिसके बारे मैं शायद आगे चल के कुछ पैस करेंगे ल एक से ज्यादा टीके जहां तक संभावनाएं हैं तीकों के स्वरूप में दिसंबर तक वैग्यानिकों के हाथों मौझूद होने में और आम दुनिया के लोगों तक पहुचने में काफी फर्क है तो यह अलग अलग हिससे हैं टीका निर्मिती की प्रक्रिया के एक मैं जिसे कह रहा हूं कि दिसंबर तक जो अभी से हाल में चलती हुई बात है जो विज्ञान और प्रोध्योगिकी की है आमतौप से और उसके आगे की बात है जो सरकारें, निजी कंपनियां, सारवजनिक पैसों से क्या हुआ विज्ञान अन्वेशन इसको सब के लिए किस तरीके से आगे बढ़ाएं है इस अलग सवाल है राजनेटिक सवाल की मानोबाद है ठीक है तो हम दो हिससे में इसको बाटते हैं एक तो है आपने जो बात किया कि वैग्यानिक के वैग्यानिकों के हाथ में टीके होंगे इसका मतलब जो फेज वन, फेज टू, फेज त पूने के साथ जिनकी संबंध है वो तो यह भी बात कह रहे हैं कि हम इसको फेज त्री ट्राइल्स पे अब चले गए तो यह फेज वन, फेज टू, फेज टू, फेज ट्री ट्राइल्स को समझाएंगे क्या है क्या है क्या है तो इस तरीके से टीकों के बारे में अपन सोच कि क्या हम किसी भी नई संक्रामक बीमारी के खिलाफ टीके बनाना जानते हैं क्या और इस सवाल का उत्तर हाँ भी है और ना भी है हाँ इस तरीके से है कि चार-पांच अलग-अलग दिशाएं है कुछ 200 साल पुरानी है, कुछ 25 साल पुरानी है लेकिन पांच अलग-अलग तकनीक हैं, प्रोध्योगिकियां हैं, दिशाएं हैं जिनके जरिये परिणामकारक टीके बन सकते हैं लेकिन ये हुआ हाँ वाला उत्तर परेशानी ये है कि वैज्ञानिक अभी तक ये पूरे विश्वास के साथ कह नहीं सकते कि इस तरीके से इस बीमारी के खिलाफ यू टीका बनाएं तो बिलकुल गुनकारी होगा ये पूरे यखीन के साथ कहने की आज वैज्ञानिकों में ख्रमता है नहीं तो इसलिए जाहिर है कि एक और से बड़ी तेज अरफतार से इन सारी दिशाओं में से टीकों की तलाश जारी है मतलब के लोगों ने इन का इस्तमाल करके पांचो किसम के टीके बनाए हैं देड़ एक सो गुठ हैं दुनिया भर में जिनोंने आम तौर से इन पांच तक्निकों को लेकर टीके बनाए हैं लेकिन क्या ये टीके सच मुझ असर करते हैं असरदार हैं या नहीं इसकी जांच करनी पड़ेगी जांच के तीन कदम है माने जीएगा पहला कदम तो ये है कि छोटे जानवरों में चूहों में आम तौर से टीके दे दे और चूहों के खून में जो टीके के खिलाफ एंटिबॉडीज पैदा होती हैं विशान के संक्रमन को रोकने वाली एंटिबॉडीज हैं या नहीं क्या सुरक्षादाई एंटिबॉडीज हैं या नहीं क्या प्रोटेक्टिव एंटिबॉडीज हैं या नहीं इसकी जांच करें तो मेरे खयाल से तेड़ सो में से सो एक गुटों ने ये चुहों में जाच तलाश कर रखी है और यहां तक आए हैं कि चुहों में अगर उन्होंने जो टीकास फरूप बनाए हैं वो दे दें तो इस तरीके की सुरक्षदाई एंटिबोडी इस चुहों में पैदा होगी यह हुआ पहला खदम लेकिन इसके बाद के जो खदम है वो इनसानों को लेकर है कि इनसान में टीका असरदार है या नहीं तो असरदार होने के पहले इनसानों में इस सवाल का उत्तर मिलना चाहिए कि क्या इनसानों को देना बिना खत्रे का है या नहीं तो यह पहला खदम हुआ तो यह जो आप व्हो के बयान का जिस जिकर कर रहे हैं उस बयान के अनुसार दस से ज्यादा गुटों के उमीदवारटी को ने हैं तो उमीदवारटी को ने यह खदम भी पार किया है कि चंद एक बिल्कुल स्वस्थ जवान इंसानों में स्वेम सेवी इंसानों में यह उमीदवारटी के दे गये हैं और यहां तक बात आई है कि उनमें कोई दुषपरिणाम दिखाई नहीं दिखाई नहीं तक जो टेस्ट हुए हैं 10 तीके safe हैं अभी तक तो मेरे खयाल से 10 से भी शायद ज्यादा होंगे लेकिन 10 के आसपार स्वेम का लिस्ट में इस वक्त दस ही दिखाई पर देगा तो यह हुआ बहुत पहला प्राथमिक कदम टीकों के इंसान में जांच का तो यह जो दूसरा कदम है इंसानी जांच का यह देखें के तकरीबन सारे लोगों में जिन्हें यह उनिदवार्टीके दिए गये हैं उन में सही मातरा में सिर्फ चुटपुट मातरा में नहीं बलके अच्छी खासी मातरा में सुरक्षादाई एंटिबॉडी पैदा होती हैं अगर ऐसी एंटिबॉडी पैदा होती हैं और दो तीन गुटों ने दावे किये हैं कि वो यहां तक भी पहुँचे हैं कि इस तरीके से 25-30 लोगों में, वालंटियर्स में, उन्होंने जांच करी हुई है और ये जो सुरक्षदाई एंटिबॉडी हैं, ये अच्छी मातरा में पैदा होती है तो यहां तक तो मानने की बात है क्या मानने की बात है? कि जो जिस एंटिबॉडी के गुणधर्म को हम सुरक्षदाई कह रहे हैं, वो सचमुच बीमारी के खिलाफ सुरक्षदाई है अब भला इसका क्या सबूत है? तो इसके सबूत के लिए अगला कदम लेना पड़ेगा यह जो आपने जो जिकर किया ना के फेज वन, फेज टु और फेज थिरी होते हैं प्रिनिकल ट्राईल के इनसानी जांच के तो इनसानी जांच का पहला कदम फेज वन जो सुरक्षदाई की जांच का है जो सेफटी का है दूसरा कदम जो है So तो, immunogenicity का है, जिसे मैंने कहा कि क्या इंसानों में सही मातरा में protective antibodies पैदा होती हैं, और तीसरा कदम होना चाहिए, तो, यह है कि क्या अगर बहुत बड़े इंसानों के गुटों को यह उमीदवारटी के दिये गए हैं, और सिर्फ यह देखा गया कि एक गुट को आपने टीका दिया है, दूसरे को नहीं दिया, अब इन दोनों में सिर्फ इतना देखें कि कितनी मातरा में COVID-19 की बीमारी तीन महिनों में देखिएगा, छे महिनों में देखिएगा, साल मर देखिएगा, अब जाहिर है कि COVID-19 का पहलाव जितने बड़े पैमाने पर होगा, उतनी छोटे वक्त में पैस्ट्री ट्राइल्स कर पाएंगे, यह नतीजे हाथ में आ जाएंगे, जिन पर यकीन कर सकेंग एक परेशानी यहां यूं है कि अपन सब अपनी सरकारों से दुनिया भर में इस उमीद में है कि सरकारें ऐसे उपाय करें, सारवजणिक नीति नियमों के ऐसे उपाय करें, जिनकी वजह से पहलाव की रफ़तार कम हो, COVID-19 के बीमारी की पहलाव की रफ़तार कम हो, तो एक और ये कोशिशें हैं कि COVID-19 के फैलाव की रफतार कम हो. दूसरी और उमीदवार टीकों की जाँच का मसला है, जहां जैसे जैसे COVID-19 की फैलाव की रफतार कम होते जाएगी, वैसे वैसे जाँच की अबधी बढ़ती जाएगी. क्योंकि बहुतेरी केसिस तो निकलनी चाहिए बगेर टीके बाले कोशिशें होगे कि टीके का असर हो सचमुच होता है या नहीं? तो इस वज़े से अभी बड़ी अनिश्चितता है कि कहाँ, मतलब दुनिया में, कहाँ, किस शहर में, किस इलागे में, ऐसी जाचे करें, कि वहाँ पे COVID-19 के फैलाव की रफतार अच्छी हो, मैं अच्छी हो थोड़े व्यंग से कह रहा है, हमारे लिए, हमारे लिए तो समाज के लिए तो वह अच्छी नहीं है, लेकि जाच्छ के लिए इस संदर्व में अच्छी कह रहे हैं, ऐसा नहीं कि जैसे हम भी शामिल है, इस वक्त हमारे यहां काफी तेजी से बहुत जगों पर बहुत प्रांतों में बढ़ रहा है, उस में मुंबाई है, पुने-पुने है, उस में दिल्ली है, और लगता नहीं कि यह एक महीना पंदरा दिन में घटने बाला है, लगता है कि दो तीन मही चलेगा, और दूसरे प्रदेशों पे भी बढ़ सकता है, इसके साथ साथ अगर हम देखें, तो ब्रजिल में तो बड़े पैमाने पर बढ़ रहा है, इस वक्त मेक्सिको, पेरू, आफरीका पे 202 लाक के उपर संख्या पहुंच चुकी है, तो इस तरह से संख्याओं को द प्रयोग करने के पहली बंद होगी, तो महामारी उस तरह से बनी नहीं, बंद हो गई, यहां लगता है जिस रफसाथ से अभी तक पहली है, लगता है कि फेस्थी शायद जल्दी हम कर पाएंगे, और जो आप कह रहे थे, तो इस पर इभी क्या संभावना है कि कुछ लोग वालिंटियर करें, खास तोर से जो हेल्दी लोग अभी हस्पिदाल में हैं, जो और रिस्की केसे जिसे कह सकते हैं, वो टीका ले और उससे हम जल्दी जाच कर पाएंगे किता सेफ है, कित अप है, आपका एक्शिली वैक्शिन का प्रभाव हो रहा है नहीं, तो आप जो अच्मुच बीमारी को रोकने के लिए उमीदवार्टी का परिनामकारक है या नहीं, इस अनिश्चितकाल को छोटा कैसे करें, तो इसके दो तरीके सामने आये हैं, एक ये है कि ये जाच ही ना करें, मान के चलें कि अगर उमीदवार्टी के लेने के बाद इंसान के शरीर म प्रोटेक्टिव एंटिबॉडी इस बन गई, तो मान के चलें कि टीके का बीमारी के रोक्ता में असर होगा ही होगा, इसको लेकर कई लोग सोच रहें कि क्या इस तरीके का बदलाव जो लाइसेंसिंग की अप्रूबल की प्रक्रिया है, उसमें करा जाएं, दूसरा तरीक का ये है, इस अनिश्चित काल को कम करने का, जिसका आप ने जिकर किया था, और वो ये है, कि छोटे दो गुट ले ले, एक को उमीदवार टीका दे, एक को ना दे, और फिर उन दोनों गुटों को समझ बूज के COVID-19 की बीमारी दे दें, तो हर एक कोहनी है, और फिर ये माल जिवार टीका दिया गया है, उस गुट के बारे में प्रश्ण करें किया संख्या काफी पैमाने पर कम होगी, अब इसमें खत्रे भी हैं लोगों के लिए, लेकिन आप जैसे कह रहे हैं, क्योंकि सार्सकॉप दो, COVID-19 की बीमारी, उसके गंभीर लक्षन तब होते हैं, जब साथ वाली बीमारिया होती हैं, बड़े बुढो में होती हैं, बलड़ प्रिशर, ड़िपटीस जैसी बीमारियों के जो धिलिकाली इंशिकार हैं, उनलोगों में होती हैं, तो बिल्गUL यूँआ जवान, स्वस्थ लोगों ने अगर इस तरीके किये बजाए बटppyर बॉल तो अभी तक इन दोनों पर्यायों में किसी को भी पूरी मान्यता प्राप्ति हुई नहीं है. तो अभी जो रास्ता पकड़ा है उमीद्वार्टीकों के लिए वो आम जाने समझें फेस्ट्री ट्रायल का है जिसमें दो गुटों एक उमीद्वार्टीका दे दो एक को ना दो और फिर बैठ के देखो किस गुट में कितने पैमाने पर कोविद उनिस की बीमारी पहले बात की थी आपने कि यह तो हुई बात बैज्ञानों को हाथ में सफलता पूरवक टीके आने और यह लगता है कि जिस तरह से हम टीके बना रहे हैं कुछ ना कुछ कुछ ना कोई टीका तो इसमें पास हो यह जाएगा कितना अच्छा होगा कितना कितना प्रटेक्शन देगा इसको हम मालूम करने में वक्त लग सकता है पर कुछ ना कुछ प्रटेक्शन बिमारी को कम करना है तो हो ही जाएगा वह तो अभी इन दस टीकों की result से भी अन्द कोवीड से मुक्त होके उनके normal antibodies होंगे तो इसमें इसको scale-up करने के लिए जो चीजे चाहिए दो तरक चीजे एक तो industrial capacity होनी चाहिए scale-up करने के लिए दूसरी बात है intellectual property तो क्या संख्षित में हम कह सकते हैं कि industrial scale production में main bottleneck नहीं है? तो अब संक्षेप में कहना तो बड़ा मुश्किल है लेकिन कोशिश जरूर करते हैं तो तीन मुद्धे अपने याद रखने ही चाहिए पहला मुद्ध ये है कि मैंने जो शुरुआत में जिकर किया था कि अलग-अलग तकनीक है ठीके बनाने के उस हरेक तकनीक को लेकर बड़े पहमाने पर टीके ठीकों का निर्मान करना, industrial production करना कुछ के लिए आसान है, कुछ के लिए आसान नहीं है तो ये एक बात भी हमने ध्यान में रखनी चाहिए दूसरी बात जो आपने उठाई, so intellectual property rights, patent तो सारे टीके तो patent से बंदे हुए होते हैं इस आजकल के जमाने में तो जाहिर है कि जितने टीकों का WHO के बयान में जिकर है उन सब टीकों में निजी कमपनियां, प्राइवेट सेक्टर कमपनियां उनकी शिरकत है, उनकी पार्टनर्शिप है उनके लिए तो मुद्दा मुनाफ़े का हैं तो कितना मुनाफ़ा उनके लिए जायज होगा, कितना नाजायज होगा ये बातचीत से तै होगा और बातचीत से बाद आगे जाएगी उस बातचीत में दुनिया भर की सरकारें कितना मनोबल जुटाएंगी ये अभी तक बातसाफ नहीं और तीसरा मुद्दा ये है सती इस पर इंट्रप्ट कर रहा हो आपको कि देखे टीके बनाना सहब को तो आता है अगर मालूम पड़ता कि ये टेका सक्सेस्फुल है उसको कॉपी करना किसी भी देश के लिए मुश्किल नहीं है तो पेटेंस पर रोकावट क्यों हो क्योंकि सब देश में कमपाल्सरी लाइसेसिंग की प्रवधान है दोहा की डेक्लरेशन जो थी डव्य टीो की उसमें भी इस साथ लिखा गया है कहा गया है कि अगर महामारी है हेल्थ एवर्जनसी है तो कमपाल्सरी लाइसेसी करने में कोई तरास नहीं है और कोई विदेश की विदेशी कमपणियों से भी उस जो लोगए में और आपते है तो क्यों जब यह हात्यार हमारे हाँ पे है रुकावट किस बात की ? तो मैंने संक्षेप में इसी बात का निर्देश किया था, क्योंकि व्यावहारिक सवाल ये है, कि ये जो संसाधन हाथ में हैं, जिनका आप निर्देश कर रहे हैं, उनको इस्तमाल करने का मनोबल क्या सरकारें जुटाएंगी? राजनीतिक सवाल है, इस राजनीतिक सवाल में अगर सरकारों का मनोबल बनाना है, तो हम सब ने बनाना ये कह के, बतौर नागरिकता के, के यूँ होना चातुए, और इस में बतौर टिपणी के एक तीसरी बात कहता, वो ये है, कि निजी कमपनीयों के लिए भी महामारी के दर्मियान मुनाफ़ाख हो री करना भया ठीक दीखता नहीं है भले ही चाहिए हो लेकिन ठीक दीखता नहीं है तो उसलिए कुछ तनिक दिखावा तो करना पड़ेगा इसे corporate social responsibility कहते है CSR कहते है इस दिखावे को तो बिलगेट साहब से लेकर आदरपुनावाला साहब यहाँ पुना में सब निजी कंपनियों के बनाने वाले लोग जाँच पर्ताल में शरीक होने वाले लोग इस corporate social responsibility में लगे हुए हैं कि किसी हग तक उतना बुरा न दीखें और ये बात शर्मो हया की बात दुनिया की लोगों के और से टीकों का लोगों तक पहुचना असान करने में मदद खरी ये बात सही है आपकी पर फिर भी आप देखी सकते हैं कि जो AIDS महामारी में जो गवा था कंसेशनल रेट जो नीजी कंपनियों अमरीका या यूरप में है उनका समझ और हमारा समझ बिल्कुल भिन्न है तो उनको तो था कि साल का दवाई चार हजार डॉलर उनको लगा था कंसेशनल है क्योंकि वो अपने देश में गया वैसे 15,000 डॉलर में बेच रहे थे वही दवाई पर हमारे लिए 4,000 डॉलर एक साल की अगर दवाई हो तो वो तो हमारे लिए माफिक क्या मौत की संदेशी लाता है तो इसलिए एड्स के लेकर जो राजडितिक सवाले खड़ी हुए थे इस दोहर डिक्लिरेशन उसी के तहद आया था और उसलिए अभी भी जो अख़बार से लेकर हर जगा पे जिक्र हो रहा है कि इस महामारी में एड्स जैसा रवाया नीजी कंपनिया ना उतनाए जोकि ये उनके लिए और पूजी बात के लिए अच्छा संदेश नहीं लाएगा वो तो बात है पर इस पे तो ट्रॉम्प साब भी खशाबिल है उन्होंने AstraZeneca को एक बिलियन डॉलर दिया है Moderna का और भी एक बिलियन डॉलर दिया है वार्प स्पीड वैक्सीन की प्रोग्राम के तहट और ये भी कह रहे हैं कि पहला दवाई हमें मिले चाहे आप अमरीक कंपनी हो चाहे आप फ्रेंच कंपनी हो चाहे आप अंग्रेज का UK कंपनी हो हमको पहले दवाई मिलना चाहिए वैक्सीन मिलना चाहिए और वो दिधारित करेंगे किस दाम पे वो दूसरे जगाहों पे बेच सकते क्योंकि अमरीका इसको एक राजनितिक हाथियार के रूप में भी अपनी लड़ाईयों में देखना चाहता है लग रहा है ट्रॉम्प की बात चीज से मैं अपनी बात नहीं कह रहा हूँ यहां पर मेरा विचार तो खैस साफ है और आपकी भी पर यह ट्रॉम्प साब के खुद की बात है यह है और इसमें इसी लिए अगर यह राजनितिक मनोबल नहीं रहा तो हमारी खालत शायद इतना अच्छा नहीं होगा तो आपको रेम्डिसिफर की एक बात भी कहना चाहते है अभी इंदुस्तान की सरकार ने भी यह कहा है कि यह इस्तेमाल करना चाहिए इस बात पर नहीं जा रहा है और इंदुस्तान में कितना फायदा होगा कितना फायदा नहीं होगा अलग बात है पर इंदुस्तान को जो दाम है उस दाम में एक कोर्स हिंदुस्तान में किसी भी अस्पतान में करने मतलब लाखों के रुपेयों की बात है तो इसमें compulsory license की बात अगर आप सबचते अच्छी दवाई है तो आनी चाहिए बिलकुल आनी चाहिए और अगर भारती आयरविक्यान अनुसंदान परिशाद ICMR कह रही है कि उन्हें पूरा यकीन है कि रेम्देसिविर बड़ी असरदार दवा है तो फिर उन्होंने सिर्फ तक्नीकी रवय नहीं अपनाने चाहिए उन्होंने ये आप जो कह रहे हैं उस तरीके के मैदान में भी पढ़ना चाहिए ना बिलकुल कि आम लोगों को रेम्देसिविर कैसे उपलब्द हो तो जो ICMR करा हुआ है वो मैं तो ये कहूंगा कि इस दृष्टिकॉन से बड़ा ही अपूर्ण है बड़ा ही मरियादित रवया है और वो ये दिखाता है जहां तक मैं समझता हूँ कि सरकारी और प्रशासनिक मनोबल अभी तक उस सतह तक नहीं बंधा जहां वो असरदार तरीके से नीजी कमपनियों के साथ खेंचतान में लोगों की ओर से पढ़ सकता है खासतों से बहुराज्य निगमों के साथ जो खीचातानी है उजो संघर्ष करना है उसको मनोबल और सही बात तो यह है कि हम USTR 301 पे हर साल धंकी खाते हैं और 2012 के बाद जो नेक्सवर जो कैंसर दवाई थी उसको हमने पेटेंट थे उसका कंपॉल्सरी लाइसिंसिंसिक के तहद एक हिसाब से तोड़ा था उसके बाद हमने USTR के धंकियों से दुबारा इस तरह से कंपॉल्सरी लाइसिंसिंग नहीं किये थे पर इस मौके पे अगर कंपॉल्सरी लाइसिंसिंग नहीं करते हैं तो कंपॉल्सरी लाइसिंसिंग है किसलिए यह बहुत बढ़ा सावा लगता है इस पर आप और हमारी विखानिया यह है कि हम इस सावाज को जोड़दार नहीं कर पाएं कि यह चीजे सरकार की ऊपर प्रेशर के तौर पे कम सब पढ़ना चाहिए ताकि इन दवाईयों और सिर्म डिसिवर यह एक दवाई नहीं है और भी जोसे कहते हैं एंटी वा कोविड-19 के से साथ जुला हुआ है इसकी बातचीत ने करते रहेंगे और आशा यह है कि हमारे साथ सत्यीत रत रेगुलर्ली इस बात पर जुड़ेंगे और हमको बताएंगे कैसे किस दिशा में हमको चलना चाहिए तन्यवाज सत्यीत आज के लिए आज के लिए इतना ही करे रीगा जुस्की